पधान मंत्री नरेंद्र मोदी फिलिपीन्स डौरे पर है सुमवार को उन्होंने यहाँ पर अंतराश्ट्रिय चावल अनुसंधान संस्थान आयाराराई का डौरा किया मोदी यहाँ पर खेती करते हुए भी नजर आए इस दोरान पी एम मोदी ने आयरी में लैब का उदगाटन किया इस लैब का नाम पी एम मोदी के नाम पर ही रखा गया है लैब का नाम श्री नरेंद्र मोदी राजिला एंट राइस फील्ड लिबारेटरी रखा गया है इससे इतर पीम ने यहां वैश्विक चावल अनुसंधान केंद्र के बेंग कुद्धान की दो प्रजातियों के बीच सौपे भीच देते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि आयाराराई प्रमुक अनाज की खेती में सुधार करके गरीबी और भूखमरी को कम करने की दिशा में काम कर रहा है सुमवार को लौसबानोस में अंतराश्ट्री चावल अनुसंधान संस्थान आयाराराई पहुंचे प्रधानमंत्री ने वहां काम करने वाले भारतिये विज्ञानिकों के साथ बाचीत की आईरी के विज्ञानिकों ने प्रधानमंत्री को बाढ़ का प्रकोब जेल लेने वाले चावल की किस्मों के बारे में बताया जो की 14 से 18 दिनों तक पानी में डूवे रहते हैं और बाढ़ प्रभावित चेत्रों में एक से तीन टर्न प्रती हे केर अधिक उपज प्रधान करते हैं खेती करते आये नजर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सूमवार को फिलिपीन्स के लौस बनोस के इंटरनाशनल राइस रिसर्च इंसिट्यूट का दोरा किया आपको बता दे कि इसका एक सेंटर जल्दी वारानसी में खुलेगा प्रधानमंत्री ने यहाँ पर एक फोटो प्रधर्शनी को भी देखा जिसमें धान की खेती वारानसी में खुलने वाले सेंटर आधी के बारे में विस्तार से बताया गया था पी एम ने इस दोरान आयरी में कारेरत कई भारतिये विज्यानिकों से भी बात चीत की